तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 18 सितंबर 2019 बुधवार के दिन का। तो आज के राशिफल के अनुसार आज 12 में से 8 राशि वालों को आर्थिक लाभ के योग बन रहे हैं, वहीं अन्य राशि वालों को आज मिले जुले परिणामों की प्राप्ति होगी। तो आज आश्विन मास शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है, बुधवार का दिन है। बुधवार का दिन सभी प्रकार की सिद्धि को देने वाले भगवान गणेश जी को समर्पित है। तो आज के दिन श्रद्धापूर्वक भगवान गणेश जी की पूजा अर्चना करने से कार्य क्षेत्र में आने वाले सारे विघ्न संकट बाधाएं स्वतः दूर हो जाते हैं। वैसे तो जीवन का प्रत्येक क्षण हमारा अति महत्वपूर्ण होता है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि सप्ताह के 7 दिनों का अलग-अलग महत्व होता है, जिसमें बुधवार का दिन खास होता है। तो आज के दिन आपको क्या विशेष उपाय करना चाहिए जो आपको जीवन में सफलता प्रदान करे। तो बुधवार सप्ताह का चौथा दिन है, इसका स्वामी ग्रह बुध ग्रह है। तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बुध ग्रह चर्चा एवं अभिव्यक्ति का प्रतिनिधित्व करते हैं। ऐसा माना जाता है कि बुध का शुभ प्रभाव जिस व्यक्ति को प्राप्त होता है वह विद्वान बनता है, शिक्षक बन सकता है, कलाकार बन सकता है और कार्य क्षेत्र में उत्तम व्यवसायी भी बन सकता है। तो बुधवार के दिन गणेश जी की उपासना से सुख सौभाग्य में वृद्धि होती है, जीवन की उन्नति में आने वाली बाधाओं का भी शमन हो जाता है। अतः बुधवार के दिन कुछ विशेष उपाय यदि आप गणेश जी के निमित्त करते हैं तो आपको जीवन में काफी सफलताएं प्राप्त हो सकेगी। तो बुधवार के दिन प्रातःकाल स्नान करके भगवान गणेश जी के सामने शुद्ध घी का दीपक जला करके बुधवार के व्रत का आपको संकल्प लेना चाहिए और विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी की श्रद्धापूर्वक 16 उपचार से अपनी सामर्थ्य के अनुसार पूजन आपको करना चाहिए। भगवान गणेश जी की पूजन करते वक्त आपको ओम गम गणपते नमः इस महामंत्र बीज मंत्र का 108 बार जाप अवश्य करना चाहिए और भगवान गणेश जी की पूजन में दुर्वा भी आपको अवश्य चढ़ाना चाहिए, जिससे भगवान गणेश जी की विशेष कृपा आपको मिल सके। और उनको नैवेद्य में गुड़, घी या लड्डू का नैवेद्य आपको अवश्य ही रखना चाहिए, जिससे भगवान गणेश जी महाराज की विशेष कृपा दृष्टि आपके ऊपर सदैव बनी रहेगी। आपके जीवन में आने वाले विघ्न संकट बाधाएं दूर होकर के हर कार्य क्षेत्र में आपको सफलता मिलती रहेगी।
तो आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल छह बज के सात मिनट पर, सूर्यास्त होगा छह बज के तेईस मिनट पर शाम को। आज दिन की शुरुआत अश्विनी नक्षत्र से होगी। आज व्याघात नाम का शुभ योग रहेगा। आज चंद्रमा मेष राशि में संचरण करेगा। आज अभिजीत मुहूर्त उपलब्ध नहीं है। आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा दिन के ग्यारह बज के पचास मिनट से तो बारह बज के उनचालीस मिनट तक रहेगा। इस दौरान आपको कोई शुभ कर्म नहीं करना चाहिए। आज राहु काल रहेगा दिन के बारह बज के पंद्रह मिनट से तो दिन के एक बज के सैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस समय भी आपको कोई भी शुभ या नए काम को करने से बचना चाहिए। आज दिशाशूल रहेगा उत्तर दिशा में तो उत्तर दिशा की ओर मुख करके किसी शुभ या नए काम की शुरुआत आप नहीं करें। उत्तर दिशा की यात्रा भी आप नहीं करें। यदि आपको यात्रा करना अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता का नाम उच्चारण करके आप यात्रा कर सकते हैं। और आज चौगड़िया के अनुसार शुभ मुहूर्त इस प्रकार से रहेंगे। प्रातःकाल लाभ का चौगड़िया आरंभ होगा प्रातः छह बज के सात मिनट से आरंभ होकर के तो प्रातः सात बज के उनचालीस मिनट तक रहेगा। और प्रातःकाल अमृत का चौगड़िया आरंभ होगा सात बज के उनचालीस मिनट से तो प्रातः नौ बज के ग्यारह मिनट तक रहेगा। और प्रातःकाल शुभ का चौगड़िया आरंभ होगा दस बज के तिरयालीस मिनट से तो दिन के बारह बज के पंद्रह मिनट तक रहेगा। और दिन में चरका चौगड़िया आरंभ होगा तीन बज के उन्नीस मिनट से तो सायंकाल चार बज के इक्यावन मिनट तक रहेगा। और शाम को लाभ का चौगड़िया रहेगा चार बज के इक्यावन मिनट से तो शाम छः बज के तेईस मिनट तक रहेगा। तो इस दौरान आप कोई भी शुभ या नया काम कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की खरीदी या बिक्री का कार्य आप कर सकते हैं जिसमें आपको विशेष लाभ की प्राप्ति हो सकेगी। तो आज जो है शुभ ग्रह योगों के प्रभाव के कारण 12 में से 8 राशि वालों को आर्थिक लाभ के योग बन रहे हैं। अन्य राशि वालों को आज मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी। तो आज आपकी राशि के अनुसार कुछ सरल से उपाय भी आपको हम बताएंगे जिससे आपके जीवन में आने वाले विघ्न संकट बाधाएं दूर होकर के कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता प्राप्त होती रहेगी। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अपने व्यवसाय के विस्तार में पैसा लगाने की योजना आप बना रहे हैं तो व्यावसायिक लोगों के व्यवसाय में उत्कृष्ट वृद्धि हो पाएगी। आज कलाकार और पेशेवर को अच्छी पहचान और काम मिल पाएगा। किसी कला के क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं तो आपको ज़्यादा सफलता मिल पाएगी। बौद्धिक कार्यों को करने वाले लोगों को भी आज विशेष सफलता के योग बनेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि यह समय निवेश के लिए अच्छा नहीं कहा जा सकता है। इस समय मिश्रित परिणाम आपको मिलेंगे। आपकी आमदनी में बढ़ोतरी हो पाएगी, लेकिन साथ ही साथ आपका खर्च भी इस दौरान बढ़ जाएगा।
आप परिवार के सदस्यों पर बहुत पैसा खर्च कर सकते हैं। बिना सही जांच के पैसा कहीं खर्च आप नहीं करें। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो साथी के साथ कुछ अच्छा अवसर बिताने के साथ ही आप एक दूसरे के साथ समय का आनंद ले पाएंगे। आपको अपने परिवार के सदस्यों के साथ, अपने जीवन साथी के साथ एक अच्छा रिश्ता बनाए रखने में मदद मिलेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो निवेश पर आपका रिटर्न आज कम हो सकता है। बेहतर रिटर्न को पाने के लिए गति और समय की दूरी तय करने की आपको कोशिश करना चाहिए, तभी आपको लाभ की प्राप्ति हो सकेगी। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज आपको पेट से संबंधित कोई छोटी मोटी समस्याएं परेशान कर सकती है, इसलिए शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति आज सतर्क रहें तो बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गणेश जी का श्रद्धा पूर्वक पूजा करें और दुर्वा अर्पण करें। यथाशक्ति गणेश जी के नाम मंत्रों का वहां बैठ करके जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों को शुभ परिणाम आज इस प्रकार से मिल सकते हैं कि ग्रहों की स्थिति आपको वर्तमान स्थान से दूसरी जगह जाने में मदद कर पाएगी। आपको अपने सहयोगियों और अपने उच्च अधिकारियों से सराहना मिल पाएगी। आपकी ईमानदारी और मेहनती स्वभाव को आपके संस्थान द्वारा मान्यता प्राप्त हो जाएगी। आप जिस किसी क्षेत्र में कार्य कर रहे होंगे वहां भी आपको सम्मान की प्राप्ति हो सकेगी। यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो उसमें भी पदोन्नति के योग आपके लिए बन सकते हैं। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि व्यापार में हर उपक्रम में बाधाएं आपको रहेगी। रचनात्मक क्षेत्र के लोगों को कड़ी मेहनत के बाद सफलता मिल सकेगी, लेकिन उनकी प्रतिभा के दूसरे हिस्से में और उनके काम को ही मान्यता दी जाएगी। आपको अपने सीनियर्स से आज सतर्क रहना चाहिए, पर आपके परिवार के सदस्यों के साथ स्नेह आपका आज बढ़ा हुआ रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपको अपने व्यक्तिगत और प्रोफेशनल लाइफ के बीच संतुलन बनाए रखने की आवश्यकता रहेगी। अपने रिश्तों को बचाने के लिए आपको खर्च भी या कोई त्याग भी करना पड़ सकता है। जीवन साथी के साथ अच्छा तालमेल बना करके रखेंगे तो आज आपको समस्याओं का सामना बहुत ही कम करना पड़ेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपको बेहतर वित्तीय स्थिति और बेहतर कैरियर को पाने के लिए आज अपने मन को एकाग्र रख करके काम करना होगा, तभी व्यवसाय का विस्तार आप कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज विद्यार्थी वर्ग को मानसिक तनाव रहेगा। पढ़ाई की रुचि की कमी, कमी के कारण आज आपको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए आज आप अपने मन को एकाग्र रखेंगे तो आज आपके लिए बेहतर रहेगा। और स्वास्थ्य के प्रति आज आपको सतर्क रहना चाहिए। किसी भी प्रकार का तनाव आप नहीं लें तो आपका स्वास्थ्य आज उत्तम रहेगा।
आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गणेश जी का श्रृंगार करें और लाल पुष्प की माला अर्पण करें। मोदक का भोग लगा करके दुर्वा अवश्य चढ़ाएं और यथाशक्ति गणेश जी के नाम मंत्रों का वहां बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को शुभ परिणाम आज इस प्रकार से मिल सकते हैं कि करियर के बारे में एक अच्छा समय आज आपके लिए हो सकता है। यदि आप नौकरी या स्थानांतरण के बारे में विचार कर रहे हैं या कोशिश कर रहे हैं तो इस समय बेहतर अवसर आपको मिल पाएंगे। अपनी कोशिश आप जारी रखें, आपको करियर में भी तरक्की और बेहतरी मिल पाएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपके परिवार में कुछ गलत फहमी उत्पन्न हो सकती है और परिवार के सदस्यों के बीच सामंजस्य की थोड़ी सी कमी रहेगी। इन सभी मुद्दों को सुलझा लिया जाएगा और आप एक खुशहाल पारिवारिक जीवन भी बिताने में समर्थ रहेंगे। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप अपने परिवार के लिए कुछ बेहतर करने के बारे में विचार करेंगे और इस समय आपका व्यक्तिगत जीवन भी बेहतर होगा। आज आप प्रेम को स्वाभाविक रूप से दिखाने में सक्षम भी रहेंगे। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो इस समय आप सब कुछ स्थगित कर सकते हैं और कड़ी मेहनत करने से बचने की कोशिश भी कर सकते हैं। कम एकाग्रता और इच्छा शक्ति की कमी आज आपको घेर सकती है और हो ऐसा भी हो सकता है कि आपका धैर्य आज आपका साथ नहीं दे, इसलिए अपने मन को एकाग्र करने का पूरा प्रयत्न आज आपको करना चाहिए। सकारात्मक रवैया और आत्मविश्वास के दम पर आज आप कार्य में सफलता प्राप्त कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि स्वास्थ्य संबंधी मुद्दों और हर चीज़ में रुचि आज आपकी कम रहेगी। इससे आपको मानसिक तनाव उत्पन्न होगा, इसलिए आज आप किसी प्रकार का तनाव नहीं ले तो आपका स्वास्थ्य आज उत्तम रहेगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके श्रद्धापूर्वक भगवान गणेश जी का पूजन करें और भगवान गणेश जी को 108 की मात्रा में दुर्वा अर्पण करें, गुड़ और घी का भोग लगाएं, यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क।
कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आर्थिक रूप से इस समय मिश्रित परिणामों की प्राप्ति आपको होगी। आपकी कमाई तो बढ़ेगी, साथ ही आपका खर्च भी बढ़ेगा। आप इस समय में वाहन, मकान या संपत्ति आदि खरीदारी कर सकते हैं। आपके परिवार के सदस्यों के लिए दान में कुछ खर्च होगा। आज दान पुण्य कर्म करने से भी आज दिन आपका बेहतर हो जाएगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आलस्य आपके ऊपर हावी रहेगा, लेकिन आज आपको कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता रहेगी, तभी आपको सफलता मिल पाएगी। प्रकृति को स्थगित करने से बचने का प्रयास आपको करना चाहिए। वांछित परिणाम प्राप्त करने के लिए आज आपको कड़ी मेहनत करना अति आवश्यक रहेगी, तभी आपको उसमें सफलता कार्य क्षेत्र में मिल पाएगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज तर्क वितर्क और क्रोध से आपको बचना चाहिए। इसके लिए आज आपको व्यवहार में सतर्कता बरतना होगी, लेकिन इस बीच आपके रिश्ते दोबारा सामान्य रहेंगे। आप अपने साथी के प्रति बेहद आकर्षित और कामुक भी हो सकते हैं। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो इस समय आप पैसे और कमाई के बारे में बेहतर समय देख पाएंगे। आपके आज आमदनी के स्रोत बढ़ पाएंगे। इस समय एक शानदार जीवन का आनंद लेने में समर्थ रहेंगे। आप एक घर या वाहन आदि की खरीदारी कर सकते हैं और आप शुभ घटनाओं या यात्राओं पर पैसा खर्च कर सकते हैं। आज जो भी होगा आपके लिए शुभ ही हो सकेगा। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आपको स्वास्थ्य संबंधी बड़े मुद्दे नहीं मिले, लेकिन स्वास्थ्य संबंधी मामूली समस्याएं आज आपको परेशान कर सकती है। इसलिए आज आपको स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सतर्क रहना चाहिए, खान पान पर नियंत्रण रखना चाहिए, आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है, शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गणेश जी को गंगा जल से स्नान करवा करके मोदक का भोग लगा करके दूर्वा अर्पण करें। यथाशक्ति गणेश जी के नाम मंत्रों का वहां बैठ करके जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि पारिवारिक जीवन औसत से आज आपका उत्तम रहेगा। आपको अपने मित्रों का समर्थन व सहयोग मिल पाएगा। आपके परिवार में इस समय कोई समारोह या विशेष कार्यक्रम आयोजित हो सकता है। आप अपने परिवार के सदस्यों के साथ लंबी दूरी की यात्रा पर भी जा सकते हैं। यात्रा करना भी आज आपके लिए लाभप्रद ही रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको सफलता पाने के लिए कड़ी मेहनत करना अति आवश्यक रहेगा। आपको कुछ बाधाओं और वित्तीय मुद्दों का सामना भी आज करना पड़ सकता है।
बहुत अधिक तनाव और स्वस्थ स्वास्थ्य के मुद्दे आज आपके सामने आ सकते हैं, इसलिए तनाव आज आपको नहीं लेना चाहिए और स्वास्थ्य के प्रति सतर्क रहना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो परिवार के सदस्यों के बीच समस्याओं का समाधान होगा। आप परिवार के सदस्यों के बीच सामंजस्य बढ़ाते हुए आज देखेंगे। आपके रिश्तों में आज निखार आएगा, रिश्तों में आज आपके मजबूती बनी रहेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो जो लोग पैसा लगाने की कोशिश कर रहे हैं उनके लिए पैसा निवेश करने का यह सबसे अच्छा समय रहेगा। आपको अपने निवेश से अच्छा लाभ मिल पाएगा और अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए बेहतर अवसरों की प्राप्ति आपको हो पाएगी। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि ज़्यादा काम के दबाव से बचने के लिए उचित आराम करने की आपको आवश्यकता रहेगी। इससे आपको तनाव उत्पन्न नहीं होगा और शारीरिक स्वास्थ्य भी आज आपका बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गणेश जी को स्नान करवा करके सिंदूर अर्पण करें। गुड़ और घी का भोग लगा करके दुर्वा अर्पण करें। यथाशक्ति गणेश जी के नाम मंत्रों का उच्चारण करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम आज इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपकी मान प्रतिष्ठा बढ़ पाएगी और आप अपनी चुनौतियों और लक्ष्यों को सफलता से पूरा कर पाएंगे। कुछ अप्रत्याशित वित्तीय लाभ आज आपको मिल पाएंगे। आपको कार्य में सकारात्मक समर्थन व सहयोग मिल पाएगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। दूसरों की मदद के बिना कुछ भी करने की कोशिश आप नहीं करें और अपने अहंकार और अति उत्साह को कम करने की कोशिश आज आपको करना चाहिए। अपने व्यवसाय के विस्तार के संबंध में सावधान रहने की आपको आवश्यकता रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो वैवाहिक जीवन या रिश्तों में समझौता करके आप इसका आनंद ले पाएंगे। आज सार्वजनिक स्थलों पर अपने जीवन साथी पर नाराज नहीं होना चाहिए, उन पर क्रोध आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो अप्रत्याशित धन प्राप्त होने की संभावना आज अधिक बन रही है। आप कुछ धन दान भी कर सकते हैं। पुण्य कर्मों में यदि धन आप व्यय करेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। यदि आप अपने पूर्वजों की संपत्ति या धन के लिए किसी प्रकार का विवाद कर रहे हैं तो आप इसे इस समय उसमें आप सफलता प्राप्त कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से है कि आपके परिवार के सदस्यों का स्वास्थ्य वैसे बेहतर रहेगा, लेकिन पिता के स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना चाहिए। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं और भगवान गणेश जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। पान पर लौंग व इलायची रख करके दुर्वा अर्पण करें। यथाशक्ति भगवान गणेश जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस समय आप अपने संस्थान या सरकार या कुछ संगठनों के द्वारा मान्यता प्राप्त कर सकते हैं। इससे आपको अपने आत्मविश्वास को वापस प्राप्त करने में मदद मिल पाएगी। काम में रुचि आपकी बढ़ पाएगी और कुछ लोगों को दूसरी जगह स्थानांतरित किया जा सकता है और कुछ को नौकरी में बदलाव मिल सकता है। यानी आज का दिन वैसे आपके लिए लाभकारी ही रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज कलाकार वर्ग को अच्छे अवसर मिल पाएंगे, लेकिन किसी भी अनुबंध को स्वीकार करने से पहले सावधानी आपको रखना होगी, क्योंकि कुछ व्यक्तिगत कारणों से उन्हें इसे छोड़ना भी पड़ सकता है। आज आपके काम और प्रतिभा से आपको पहचान प्राप्त हो पाएगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आवेगपूर्ण यानी क्रोधपूर्ण निर्णय आज आपके जीवन में हलचल पैदा कर सकते हैं। अपने प्रियजनों को नुकसान से आज बचाना चाहते हैं तो आपको अपने जिद्दीपन पर नियंत्रण करने की आवश्यकता ज़्यादा रहेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो खर्चों के लिए कोई ऋण या उधार किसी से आप नहीं लें। महत्वपूर्ण निर्णय लेने में आपको थोड़ी उलझन आज हो सकती है। कोई भी संपत्ति भी आज आपके हाथ से निकल सकती है, कोई अवसर आपके हाथ से निकल सकता है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपका स्वास्थ्य पहले से काफ़ी बेहतर रहेगा। फिर भी आज खान पान पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें तो और भी उत्तम आपका स्वास्थ्य आज रहने वाला है। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गणेश जी को पंचामृत से स्नान करवाएं और पंचमेवा का भोग लगा करके दुर्वा अर्पण करें। यथाशक्ति गणेश जी के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि दूसरों को सुनने और उनके विचारों और शब्दों का सम्मान करने की कोशिश आपको अवश्य करना चाहिए। उनको महत्व अवश्य आपको देना चाहिए, जो आपको हर उपक्रम में सफलता पाने में मदद भी करेंगे। आपको अपने मित्रों और सहकर्मियों से अच्छा समर्थन व सहयोग मिल पाएगा और आपको अपने संस्थान से भी पहचान व नाम मिल पाएगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अनावश्यक खर्च और पैसे की बर्बादी से बचने की आपको कोशिश करना चाहिए। आपको भविष्य के लिए पैसे बचाने में इससे मदद मिल पाएगी।
इस समय बड़े उपक्रमों पर पैसा लगाना उचित आपके लिए नहीं है। प्रमुख निवेशों को स्थगित करने का आज आपको प्रयास करना चाहिए। जहां आवश्यक हो वहीं आप निवेश करेंगे तो बेहतर होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो जीवन में स्थिरता प्राप्त करने के बाद ही आपको प्रेम के विषय में ज़्यादा गहराई में जाने का निर्णय लेना चाहिए और जीवन साथी चुनने में दिखावे से ज़्यादा बौद्धिक क्षमता का प्रयोग आप करते हैं तो आपके लिए काफ़ी लाभप्रद रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो नौकरी यदि आप करते हैं तो नौकरी में आपको बढ़ोतरी या सम्मान मिल पाएगा, लेकिन साथ ही आपको काम का अतिरिक्त दबाव भी मिल सकता है। इसी वजह से आप अपने परिवार को ज़्यादा समय नहीं दे पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको यात्राओं से बचना चाहिए। यात्रा से आज आपका शारीरिक स्वास्थ्य बिगड़ सकता है, तो आज स्वास्थ्य के प्रति आप सतर्क रहें। योग ध्यान का सहारा लें, उसके पश्चात यात्रा यदि करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो आज जो है आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गणेश जी को लाल पुष्प की माला अर्पण करें और दुर्वा ग्यारह की मात्रा में उनका नाम मंत्र उच्चारण करके चढ़ाएं, मोदक का भोग लगाएं। यथाशक्ति गणेश जी के नाम मंत्रों का वहां बैठ करके जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि नए व्यवसाय में काफ़ी लाभ आपको प्राप्त हो सकेगा और आर्थिक स्थिति भी आपकी पहले से काफ़ी बेहतर रहेगी। आप किसी धार्मिक यात्रा पर जा सकते हैं या धार्मिक स्थल पर जा सकते हैं। यह समय आपके लिए काफ़ी बेहतर साबित होगा। विदेशों या दूर शिक्षा की जो विचार कर रहे हैं जो छात्र, उनको सफलता प्राप्ति के लिए प्रयास अवश्य ही करना चाहिए। सफलता आपको अवश्य मिल जाएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अधिक कार्यभार और प्रोत्साहन आपको आज मिल सकता है, लेकिन ब्याज और स्वास्थ्य के मुद्दों की कमी के कारण आप अपने काम को पूरा करने में सक्षम थोड़ा सा कम रहेंगे। वांछित परिणाम प्राप्त करने के लिए आज आपको कड़ी मेहनत की आवश्यकता रहेगी, तभी आपको कार्य क्षेत्र में सफलता मिल पाएगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो परिस्थितियां आपके लिए अनुकूल रहेगी। आपके पारिवारिक रिश्ते काफ़ी उत्तम रहेंगे और मित्रों और प्रियजनों से अक्सर आपकी मुलाकात रहेगी। जीवन साथी से आपके संबंध आज काफ़ी गहरे रहेंगे, जिससे घर का माहौल आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो इस समय आपके लिए मिश्रित परिणाम प्राप्त रहेंगे। करियर के लिहाज से आपको अतिरिक्त जिम्मेदारियों के कारण ज़्यादा काम करना पड़ सकता है। आप घर से दूर भरी दूर भी जा सकते हैं, जहां आपको लाभ मिल सकेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज बच्चों के स्वास्थ्य के प्रति थोड़े आप सतर्क रहें तो बेहतर रहेगा। आपका स्वयं का स्वास्थ्य वैसे आज उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है।
शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री गणेश जी के मंदिर में जाएं, शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गणेश जी को इत्र व चंदन अर्पण करें, मिठाई का भोग लगा करके दूर्वा चढ़ाएं, यथाशक्ति गणेश जी के नाम मंत्रों का वहां बैठ करके जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपका काम आपकी अपेक्षा के अनुसार होने से उम्मीद के मुताबिक आपको फल मिल पाएगा। इस समय किसी भी योजना के लिए धन की कमी आपको नहीं सताएगी और आपके परिवार में सुख शांति का माहौल आज बना रहेगा। सभी का सहयोग व समर्थन आपको मिलता रहेगा, जिससे कार्य क्षेत्र में आपका मन लगा रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। लापरवाही या गलत सूचना के कारण आपके उच्च अधिकारी आपसे नाराज हो सकते हैं। आपको काम करते समय और लोगों से व्यवहार करते समय थोड़ा सा सतर्क रहने की आज आवश्यकता रहेगी। आप जिस किसी क्षेत्र में काम कर रहे हो वहां सतर्कतापूर्वक अपने काम को आप अंजाम दें तो आपके लिए उत्तम रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप अपने रिश्तों को लेकर अनिश्चित महसूस कर सकते हैं। इस दौरान कोई विवाह संबंधी निर्णय नहीं लेना आपके लिए उचित रहेगा। अपने रिश्तों के प्रति आज आप सतर्क रहें तो बेहतर होगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आप बहुत सी नई चीज़ें सीख पाएंगे जो हम भविष्य में आपके करियर की वृद्धि में आपको मदद कर पाएंगे। आप नए लोगों से मिल पाएंगे और नए वातावरण में काम कर सकते हैं। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी आपको हो सकती है, विशेष करके पेट से संबंधी आपको कोई परेशानी परेशान कर सकती है। तो आज स्वास्थ्य के प्रति आप सतर्क रहें, खान पान पर नियंत्रण रखेंगे तो आपका स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न, संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गणेश जी का सिंदूर से श्रृंगार करें, मोदक का भोग लगा करके दूर्वा और गुड़ अवश्य चढ़ाएं। यथाशक्ति गणेश जी के नाम मंत्रों का वहां बैठ करके जाप करें। ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप यदि सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग या रचनात्मक और बौद्धिक कौशल वाले विषयों में बेहतर प्रदर्शन करना चाहते हैं तो आज आपको सफलता मिल पाएगी। आप कला या फैशन से संबंधित विषयों में ध्यान केंद्रित करके उनमें भी आज उन्नति प्राप्त कर पाएंगे। अध्ययन में अधिक समय व्यतीत करने के साथ ही आपको उच्च शिक्षा में भी सफलता के योग बन पाएंगे।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि दूसरों के कार्यों में दखल अंदाजी बिल्कुल नहीं करें और बिना पूछे किसी को सुझाव या आज्ञा नहीं दें। इससे आपके सहकर्मियों और उच्च अधिकारी वर्गों के साथ कुछ संचार समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। आज सतर्कतापूर्वक आपको व्यवहार करना चाहिए तो उत्तम रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपका संदिग्ध व्यवहार आपके वैवाहिक जीवन को प्रभावित कर सकता है। फैमिली के साथ किसी ट्रिप की योजना बनाने के लिए आज का दिन श्रेष्ठ है। आज घूमना फिरना आज आपकी लाइफ के लिए उत्तम रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो लोग आपके शब्दों का गलत मतलब निकाल सकते हैं। परिणाम स्वरूप आपके प्रति नकारात्मक छवि उनके मन में बन सकती है। इसलिए अधिक काम करने की आपको कोशिश करना चाहिए और व्यवहार करते समय सतर्क आपको रहना चाहिए। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो इस समय स्वास्थ्य के मामले में काफ़ी राहत आप महसूस कर पाएंगे। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है। शुभ रंग आपका भूरा कलर है। भूरे कलर का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गणेश जी का श्रद्धापूर्वक श्रृंगार करें और लाल पुष्प की माला अर्पण करें, मोदक का भोग लगाएं, दूर्वा ग्यारह की मात्रा में अर्पण करें, यथाशक्ति गणेश जी महाराज के नाम मंत्रों का जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कुल मिलाकर के यह जो आज का समय है आपके काम के साथ साथ व्यवसाय के लिए भी बेहतर आपके लिए हो सकता है। आपको कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता रहेगी। लंबी यात्रा के योग आपके लिए बन सकते हैं और आप अपने परिवार के साथ कोई छोटी सी यात्रा के लिए भी जा सकते हैं। यात्रा करना भी आज आपके लिए वैसे लाभप्रद ही रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि परिवार के अनुसार आपको मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होगी। आपके परिवार में कुछ अप्रत्याशित चीजें घटित हो सकती है, लेकिन साथ ही आप अपने घर पर कुछ शुभ कार्यक्रमों में भाग ले सकते हैं। किसी भी धार्मिक कार्यक्रम में आयोजन में आप सम्मिलित होंगे तो आपके मन को शांति मिलेगी और माहौल घर का भी उससे बेहतर आपका रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपको अपने परिवार के सदस्यों और मित्रों से अच्छा समर्थन व सहयोग मिल पाएगा। आपके बच्चे अपने क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन कर पाएंगे, जिससे आपको गर्व की अनुभूति हो पाएगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो प्रोफेशनल लाइफ में कुछ अनिश्चितताओं का सामना आज आपको करना पड़ सकता है और आपको अपने उत्पादों की उत्पादों की गुणवत्ता का ख्याल रखने की आवश्यकता रहेगी। कुछ अप्रत्याशित धन या लाभ भी आपको आज मिल पाएगा। किसी भी अवसर को आज अपने हाथ से आप जाने नहीं दें तो आपके लिए बेहतर रहेगा।
आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी का स्वास्थ्य आपकी चिंता का कारण हो सकता है। आपका स्वयं का स्वास्थ्य आज वैसे बेहतर रहेगा, तो जीवन साथी के स्वास्थ्य का आज ख्याल आपको अति रखना अति आवश्यक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका सुनहरा रंग है। सुनहरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान श्री गणेश जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान गणेश जी का श्रद्धापूर्वक पूजन करें और पांच आटे के दीपक भी जलाएं, पंचमेवा का भोग लगाएं, दूर्वा अर्पण करें। यथाशक्ति भगवान गणेश जी के नाम मंत्रों का वहां बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करिए। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।